Hello everyone in a very interactive video session. दोस्तों हमने आपको table से जुड़े हुए काफी सारे ट्रिक्स दिए हैं जिनको आप लोगों ने बहुत ज्यादा सराहा है और बीच में फ्रीक्वेंटली मेरे पास में कुछ ना कुछ काफी हमारे सब्सक्राइबर्स के मैसेजेस आ रहे थे, मेल्स आ रहे थे कि सर आप कुछ और भी कुछ भी नया देने का कोशिश कीजिए इन टेबल्स। तो दोस्तों आज हम आपको फिर बताने वाले हैं और आपके उंगलियों को थोड़ा कष्ट देंगे, जैसे कि आप देख रहे होंगे Table Tricks, और यहाँ पे फिर हम हाथों का कुछ यूज करने वाले हैं और बहुत ही इंटरेक्टिव वीडियो सेशन होने वाला है जिसमें आप सीखेंगे बहुत कुछ, बहुत सारा कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा। और मैं आपको बता दूं कि वीडियो को अगर आप अंत तक देखते हैं, जो कि देखना चाहिए, तो अगर आप देखते हैं तो डेड श्योर है कि आप खुश होके जाएंगे। आपको ये जो सेशन चलेगा, चाहे वो 10 मिनट का हो, चाहे 12 मिनट का या 15 मिनट का, लेकिन आपको मजा बहुत आने वाला है। और सबसे खासियत ये होगा कि हम इसको जरा सा भी ज्यादा छेड़ेंगे नहीं। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक खास बात क्या है कि आपने अक्सर ये फील किया होगा कि छोटे बच्चे हों या बड़े, कई बार ऐसा चीज रहता है कि आमतौर पे हम लोग जो फिगर होता है 1 से लेकर के 5 तक का तो जो मल्टीप्लिकेशन है वो हम लोग कर ही लेते हैं, है ना, आपस में। जैसे कि मान लीजिए आप कहते हैं 5 into four equals to what, या 4 into five into equals to what, या 3 into five equals to what. Problem कहाँ खड़ा होता है स्टूडेंट्स, जहां पे हम बात करते हैं कि अगर हम बात करते हैं कि 6 से 9 का हो या 7 से 9 का हो या 9 से 8 का हो, है ना, तो यही चीज पे हमारा ये ट्रिक काम करेगा और इसीलिए हमने 6 से ऊपर को लिया, ठीक है। तो जैसे 6 7 8 9 10 यहां भी और 6 7 8 9 10। ये ट्रिक सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यही एक फॉर्मूला, स्पेसिफिक फॉर्मूला आपका काम करेगा 6 से लेकर 9 तक के ऊपर में। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, आपने फिंगर्स से जुड़े हुए काफी ट्रिक्स देखे होंगे, खुद मैंने भी आपको दिया है, लेकिन ये जो ट्रिक है ये काफी इंफॉर्मेटिव है, काफी इंटरेस्टिंग है। बच्चों को आप खेल खेल में बहुत कुछ सिखा सकते हैं और कुछ नया सिखा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे कि आ, मैंने फिंगर्स का दो हाथ का आपको एक फिगर बना के यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन एक खास बात अगर आप ध्यान देते हैं तो वो ये है कि 6 7 8 9 10 हमने 6 से शुरू किया, 1 से 5 को हमने शुरू नहीं किया, ठीक है। और क्यों नहीं किया? क्योंकि हमने आपको पहले ही कहा है कि हम जो आपको फॉर्मूला देंगे वो हम आपको देंगे 6 से 9 तक का, ठीक है। 6 से 9 और सिर्फ दो हाथ, दो हथेलियां, दो दस फिंगर्स और आपका काम हो जाएगा। तो यहां पे देखिए, यहां हमने 6 से लेके 10 तक दिया और 6 से लेके फिर हमने यहां भी हमने 10 तक ही लिखा है, 6 7 8 9 10, 6 7 8 9 10। ये काम कैसे करेगा मैं आपको बताता हूं। सपोज हम कहते हैं 7 into eight equals to what, ठीक है। 7 के table में अगर हम करते हैं multiply 8 से तो क्या होता है, ठीक है। तो अब आपको देखिए करना क्या है, यहां पे थोड़ा सा यहां पे आपको ध्यान देना होगा।
आप कैसे करेंगे गाइज? देखिए सेवन इस हाथ में सेवन है, कहां पर? यहां पर। इस हाथ में, इस फिंगर में कहां पर है? एट, यहां पर। तो मतलब मैं थोड़ा रेड पेन का यूज करूंगा, मार्कर का। तो ये सेवन से लेके एट, ये हमारा एक हो गया अलग पोर्शन, ठीक है। जिस नंबर से जिस नंबर को आपको करना है उसको आपको एक बॉक्स में आपको कन्वर्ट कर लेना है। बहुत नॉर्मल वे में सुनिए, हम शुरुआती दौर है तो हम आपको बहुत बेसिक से समझा रहे हैं, ठीक है। जिस नंबर से जिस नंबर को, जैसे यहां देखिए आपको सेवन को एट से multiply करना था, तो आपको सेवन और एट दोनों fingers को लेते हुए हमने बॉक्स को कवर कर लिया, ठीक है। अब ध्यान ये देना है कि नीचे वाले जो नंबर्स होंगे, ठीक है, नीचे वाले जो नंबर्स होंगे इसको आपको करना है प्लस। क्या करेंगे आप? प्लस, ठीक है। चलिए हम इसको ब्लैक मार्कर से लिख देते हैं प्लस। आई होप आपको क्लियर विजिबल हो, ठीक है। नीचे वाले को प्लस करना है और ऊपर वाले जो बचे हुए fingers होंगे इसको multiply करना है। क्या करना है? multiply. अब आप देखते जाइए हम करने क्या वाले हैं। अब जैसे कि चलिए हम शुरू करते हैं, तब आप समझिएगा। यहां पे कितना fingers हैं? सेवन और एट का हमको पता करना था, तो यहां पे कितने fingers हैं? दो प्लस तीन हो गया। तो यहां पे टू प्लस थ्री कितना हो गया? ऑब्वियस सी बात है, यह हो गया आपका फाइव हो गया। नीचे वाले को आपको पहले लिखना है, ठीक है। अब ऊपर वाले को आप देखिए, थ्री वन टू थ्री, कितने fingers यहां पर हैं? वन टू थ्री, ठीक है। तो यहां हमने कहां पे लिख लें, चलिए यहीं लिख लेते हैं, थ्री इंटू, और यहां कितने fingers हैं? दो। अभी इसको मैं आपको हटा देता हूं ताकि आप जल्दी समझ सकें, ठीक है। ये हो गया थ्री इंटू, क्योंकि मैंने पहले ही कहा ऊपर वाला जो बचेगा उसको आपको multiply करना है, तो थ्री इंटू, और यहां कितने fingers बचे? रेड मार्क के ऊपर दो, तो हो गया two. Three into two six. This one is your answer, seven eight fifty six. तो अभी आप देख रहे हैं कि ऊपर वाले नंबर को हमको क्या करना है, multiply, और नीचे वाले को प्लस, और यहां लिख दीजिएगा, देखिए seven into eight equals to fifty six, आपका आंसर निकल गया। समझ में आया? इजी है और बहुत ज्यादा इजी है। चलिए हम एक और हम अपना एक नंबर लेते हैं और देखते हैं उस वक्त कितना हेल्प कर रहा है, लेकिन हमें ये रेड मार्क वाला पोर्शन हमें हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको सिर्फ इतना दूर तक हटाते हैं, बाद बाकी तो हमारा काम आ ही जाएगा। चलिए हम एक नंबर और लेते हैं। सपोज हम कहते हैं seven into nine equals to what, ठीक है। तो सेवन कहाँ है? यही है। तो ये रेड मार्कर से फिर हम करते हैं। चलिए सेवन को हमने कवर कर लिया और हमें दूसरा नंबर क्या है, नाइन। तो ये नाइन को हम कवर कर लेते हैं और इसको यहां बॉक्स को फिर मैच कर लेते हैं, ठीक है। तो मतलब ये जो रेड मार्क नीचे वाला जो हिस्सा है, याद रखना है, उसको क्या करना है आपको, प्लस करना है। और ऊपर वाले जो बचे हुए नंबर्स होंगे, जितने आपकी उंगली में बचे, उसको आपको क्या करना है, आपस में multiply करना है, ठीक है। तो पहले नीचे वाले को हम लोग कर लेते हैं। ये कितने बचे इस उंगली में, दो, दो लिख दिया हमने।
यहां हमने दो लिखा, ठीक है, और यहां कितना है, one two three four, four है तो प्लस करना था, two plus four equals to six, तो यहां आपने लिख दिया सिक्स, हो गया। अब यहां आप इसको हटा दीजिए। चलिए अब ऊपर में fingers को काउंट कीजिए कितना है, वन टू थ्री, थ्री, और यहां कितना बचा, एक ही फिंगर बचा है नाइन के ऊपर, तो इंटू वन, तो three into one equals to three, तो ये थ्री को हमने यहां लिख दिया। ये निकल गया आपका answer seven into nine equals to sixty three, या कह लीजिए सेवन नाइन या सिक्सटी थ्री, ठीक है। सो आप अब आप देख सकते हैं कि कितना इंटरेस्टिंग ट्रिक है, काफी इंफॉर्मेटिव ट्रिक है, काफी इंटरेस्टिंग ट्रिक है, जिसमें कि आपको बहुत ज्यादा सीखने के लिए मिलेगा और आपको मजा बहुत ज्यादा आने वाला है। और सबसे खासियत ये जो है कि मैंने अभी कहा कि ये सिक्स से लेकर नाइन तक के सभी table इतने ही फिंगर के अंदर में कंप्लीट हो जाएंगे। बस ध्यान ये रखना है कि यहां भी सिक्स से लेकर टेन लिखाएगा, यहां भी सिक्स से लेकर टेन लिखाएगा। ऊपर में जो भी fingers होंगे उसको काउंट करने के बाद में आपस में multiply कीजिए, नीचे वाले में जो भी fingers हैं उसको आपस में प्लस कीजिए, ठीक है। तो चलिए एक नया हम डिजिट लेते हैं और देखते हैं अब क्या होता है। और अब की बार हम चले जाते हैं एट में, ठीक है। तो मुझे रेड वाले पोर्शन को फिर से थोड़ा सा मिटाना पड़ेगा। चलिए ये हमने यहां मिटा दिया, बाद बाकी तो हमारे काम आ ही जाएगा। चलिए तो हम एक नंबर ले लेते हैं अपना, six equals to into nine equals to what. ये हमने सिक्स ले लिया और नाइन हमारा नेक्स्ट नंबर है, तो ये हम नाइन को यहां से ब्लॉक करके इसको हटा देते हैं, ठीक है। यहां कितना, इस हाथ में कितना बचा, सिर्फ एक फिंगर बचा है, तो वन हो गया, plus one two three four, one two three four, four, तो four plus one equals to five, तो यहां हो गया फाइव, ठीक है। अब हम इसको हटा देते हैं और इस रेड मार्कर जो हमने अभी जिसको गिना था उसके ऊपर वाले पे कितने नंबर, अ, फिगर्स बचे उसको आपस में क्या करना है, multiply करना है, नीचे वाले में प्लस ऊपर वाले में multiply. तो one two three four, four into सिर्फ एक बचा तो यहां वन लिख दिए, एक ही फिंगर है, काउंट करना है आपको, ठीक है। तो four into one equals to four, it means your answer is fifty four. काफी इजी है, बशर्ते आप इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस जैसे जैसे आप करते जाएंगे आपको इजी फील होगा। आपकी बार हम लोग लेते हैं एट इंटू, कह लीजिए सिक्स इक्वल्स टू what, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड में कौन सा नंबर है, एट, तो यानी कि हमको ये एट तक कवर पूरा अंदर कर लेना है, हो गया। और राइट हैंड साइड में कौन सा नंबर है, सिक्स, तो इस हाथ में सिक्स कहाँ है, यहां पर है, तो हम यहां तक आएंगे और सिक्स सहित इसको कवर कर लेंगे, हो गया। अब हमने अपना कवर करने वाला पोर्शन वाला काम कर दिया। अब झट से कीजिए, अब, अब बचा क्या है, काउंट कीजिए, वन टू थ्री, इस हाथ में कितने fingers बचे, तीन, तीन, और क्योंकि प्लस करना है तो प्लस, यहां सिर्फ एक फिंगर बचा है, वन इक्वल्स टू फोर, तो यहां हो गया आपका फोर, है ना।
ठीक है, हो गया। चलिए अब इसको मिटा सकते हैं हम। अब ऊपर वाले में कितना बचा है गिनिए, वन टू टू लिख दिया आपने, multiply करना है तो multiply का साइन दिया, वन टू थ्री फोर, चार फिगर्स हैं यहां पर, नंबर काउंट कर लिया हमने। अब multiply कीजिए, two into four equals to what, eight. तो ये आपका गया यहां, तो आपका आंसर हो गया 48, जो कि आंसर एकदम करेक्ट है। और अब हम आपको देने वाले हैं table trick ऑफ एट, ठीक है, जो कि आपका डिमांड में मैंने इसको रिटर्न किया है। ठीक है, एट का हम आपको देने वाले हैं। तो एट का लेने के लिए आपको क्या करना होगा, उल्टे पोजीशन में आपको लिखना शुरू करना है सारे डिजिट्स को। एट का है इसलिए हम एट से शुरू करेंगे, eight seven six five four three, एक मिनट। यहां पे आपको स्टूडेंट्स एक बात का ध्यान रखना है, जब आप एट के table पर आते हो तो जब आप आते हो फोर पर, उल्टा तो आप डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख रहे हैं, लेकिन जब फोर पे आते हैं तो एक बार आपको फिर से फोर से शुरू करना है। ठीक है, बस यही थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। Eight seven six five four four three two one and last one is zero. हो गया। अब कुछ नहीं, आपको एक समझ लीजिए, एक आपके लिए फॉर्मूला है zero two four six eight, ये आपका फॉर्मूला है जो कि यहां पुट होगा। ठीक है, इसको एज इट इज नीचे उतारिए, zero two four six eight, यहां तक हो जाने के बाद में एक बार हॉल्ट कर लीजिए, एक बार रुक जाइए। ठीक है, और अगेन आपको शुरू करना है फिर यहीं से zero two four six eight, तो zero two four six eight. अब अगर आप देखें तो आपका जो है एट का table तैयार हो चुका है। ठीक है, काफी इंटरेस्टिंग वे में आपका काम बन गया। अब आप गौर कीजिए, अगर हम इसको करें उल्टे साइड से आप table पढ़ना शुरू कर लीजिए, लिखने की मेरी शायद जरूरत नहीं है, वैसे अगर आप बोलिएगा तो मैं लिख देता हूं। Eight one equals to eight, eight into two equals to sixteen, eight into three equals to twenty four, eight into four equals to thirty two, eight into five equals to forty, eight into six equals to forty eight. देखिए अब इसी तरह से सो ऑन करते हुए जब आप ऊपर जाइएगा तो हो जाएगा eight into ten equals to eighty. So guys ये था आपका, आज हमने आपको दो ट्रिक दिया, एक हमने आपको उंगलियों में दिया जो कि काफी मजेदार था, काफी इंटरेस्टिंग था। सिक्स से ऊपर वाले किसी भी नंबर को अगर आप चुटकियों में करना चाहते हैं, वो भी fingers में, तो खेल खेल में आप कर सकते हैं। आप ऐसे कर सकते हैं, आप अपने दोस्तों के बीच में ऐसे करके आप कीजिए कि हमने मान लिया six seven eight nine ten, और आप उंगली में करके घर में आप जादू की तरह भी ये चीज कर सकते हैं। आप उंगली में यहाँ पे one six seven eight nine ten लिख दीजिए, यहाँ पे भी six seven eight nine ten लिख दीजिए, और बच्चों को खेल खेल में सिखाइएगा तो आप बहुत जल्दी बच्चे सीख जाएंगे। तो गाइज ये था दो ट्रिक्स जो आज हम आपको देने वाले थे, लेकिन प्लीज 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 वेट कीजिए हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि हम आपको नाइन का सुपर ट्रिक देने वाले हैं। और ऐसा ट्रिक आपने देखा नहीं होगा, ऐसा मुझे लगता है कि आप उसे देखिएगा और आपको बहुत मजा आएगा। ठीक है, तो गाइज अब मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, नए सुपर ट्रिक वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को हमारे साथ जोड़िए। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा हमें सपोर्ट कीजिए सो that कि हम मोटिवेट हो सकें। आपके ईज ऑफ वर्क के लिए हमने दो चैनल्स हमने अपने अपने ऑन कर रखे हैं, Vishal Kumar Jaiswal and my CBSE guideline. My CBSE guideline में गाइज हमने सभी क्लासेस ऑफ सीबीएसई, जितने भी क्लासेस हैं स्टार्टिंग फ्रॉम 1 टिल क्लास 10th और even not 10th, you can say 12th also, हमने 12th तक के पूरे क्लासेस को ऑल सब्जेक्ट्स को कवर करके रखा हुआ है। एक से एक माइंड ब्लोइंग वीडियोस हैं, आप उनको जरूर देखें। मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द एक नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए this is Vishal Kumar Jaiswal signing off. जय हिंद, जय भारत।